अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? ये है जी सुबह नौ बजे का टाइम और नौ बजे बाहर थोड़ा सा मौसम जो था वो बहुत प्यारा सा और हल्के हल्के बादल वाले हो रहे थे, लेकिन धूप भी साथ साथ आ रही थी। लेकिन फ़िलहाल इस टाइम नौ बजे तक मौसम बड़ा अच्छा सा हो रहा था। और सुबह मैं उठी थी नाश्ता बनाने के लिए, बच्चे स्कूल चले गए थे, तो बस यहाँ पे मैंने नाश्ता शुरू करा अपना। किचन सुबह जब बच्चे गए तो मैं संभाल चुकी थी, अपना साफ़ कर चुकी थी। और बस यहाँ पे शहज़ाद के लिए मैं अंडा बनाया था और अपने लिए भी मैंने इसी के अंदर एक शामी कबाब रख दिया था और वो फ्राई कर लिया था अंडे में। तो बस अंडा इतना ज़्यादा नहीं खाते शहज़ाद, थोड़ा सा ही खाते हैं, तो इसमें मैंने शामी कबाब रख के फ्राई कर लिया था कि एक फालतू अंडा जो फ्राई करूँगी इससे बेहतर है कि मैं इसी में एक शामी कबाब डाल के तो अंडा बना लेती हूँ। तो यहाँ पे जी नाश्ता वगैरह कर चुके थे, तो मैं थोड़ा सा अपने ससुराल गई थी वहाँ पे अपनी सास को देखने के लिए, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। और साथ बताती चलूँ कि मेरी बहन भी उम्रे पे चली गई है, मेरी बहन और मेरी सास बहन की जा रही हैं। और छोटा मोहम्मद जो है वो बुखार उसको बहुत तेज़ हो गया क्योंकि वो मम्मा के लिए दो दिन से बहुत रो रहा था। तो बस माओ के बगैर बच्चे रहते तो नहीं हैं, लेकिन बस उस उन्होंने जाना था, पर फिर भी मोहम्मद नानों के पास है और अब शुक्र अल्लाह का कि ठीक है, उसको नानों ने दवाई वगैरह दी है। बस ये यही है, अल्लाह ताला सबको उम्रे की उम्रा करना नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और यहाँ पे जी रात के टाइम शामीर, फ़ातिमा, ज़ाद हम सब लोग बाहर निकल गए थे खाना खाने के लिए। और खाना खाने हम जाते हैं, ये आपको पता है कि <clears throat> ये बाग़ ज़ैतून है, बहुत अच्छा होटल है, मरी रोड पे है और रेड ओनियन के नीचे है। और किसी ने पूछा था ये कहाँ पे है, तो ये रेड ओनियन मरी रोड वाली साइड पे है, सदर वाली। मरी रोड से जब निकलते हैं ना, उससे सीधे हाथ पे अपने मुड़ना होता है, तो उस सदर वाली साइड पे मोनाल जो है, मोनाल के सामने नीचे रेड ओनियन के नीचे है बाग़ ज़ैतून। और यार इनका खाना आपकी रेंज में भी है और बहुत ज़्यादा मज़े का भी है और इनका टेस्ट भी खाने का बहुत अच्छा है। और इनका रोगनी जो है वो आप हर हाल में भी खा सकते हैं, क्योंकि इसको आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटे ऐसे भी रखे रखो तो इनका रोगनी जो है वो नरम रहता है, हार्ड नहीं हो जाता, सख्त नहीं हो जाता। तो बस खाना शाना खाया और वापस फिर अपने घर आ रहे थे। घर आके वही रूटीन, अपने मिठुओं को पहले खाना डाला, जो इनकी फ़ीड होती है, ये अपनी फ़ीड खाते हैं, तो हमने इनको इनकी फ़ीड दी और ये खाना वगैरह खा रहे थे। और मैंने बच्चों की बस लंच की तैयारी करनी थी और साथ फ्रूट भी लेके आए हुए थे, वो भी मैंने संभाला। और साथ साथ बस ये।
थोड़ा सा मिठे वगैरह हैं जो लिए थे वो धो के रखे और साथ बच्चों के लिए यहाँ पे दो आलू निकाले थे फ्राइज़ के लिए जो शामिर लेके जाएगा सुबह के लिए। रात को कट कर लेती हूँ ताकि सुबह देर ना हो जाए। तो बस यहाँ पे मिर्चें मैंने सूखने के लिए रख दी थी, तड़का वगैरह लगाने के लिए और छलियाँ ले ली थी। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।